नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Mission Gyan के इस प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं दोस्तों? I hope एकदम बढ़िया होंगे, मजे में होंगे और झक्कास होंगे। बच्चों आज अपन लेंगे सर्कल के क्वेश्चंस। कल अपन ने कुछ क्वेश्चंस किए थे, आज कुछ क्वेश्चन करेंगे। आज सर्कल को क्या करेंगे, खत्म करेंगे। तो बच्चों वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत मज़ेदार अप्रोच आपको देखने को मिलेगी जैसे पहली वाली वीडियो में मिली थी। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए साहब शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर देखिए, आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन भाई साहब जी कह रहे हैं वृत्त और वृत्त के क्षेत्रफल का योग 940 वर्ग सेंटीमीटर है। वृत्त का व्यास आपको 28 सेंटीमीटर दे रखा है। दोनों के परिमापों का योग आपसे पूछ रहा है। पटवार 2009 में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन सारे वो जो पूरा प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं, जिससे आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि हम जो पढ़ रहे हैं वही एग्जाम में आता है, इसके अलावा एग्जाम में कुछ नहीं आता है। चलिए साहब, दोनों का आपको सम दे रखा है। ये आपका सर्किल हो गया, ये आपका वर्ग हो गया। इन दोनों के एरिया का सम कितना दे रखा है आपको 940। ठीक है, पूछ क्या रहा है आपसे, आपसे पूछ रहा है उनके परिमापों का योग क्या होगा। सबसे पहले देखो वृत्त का व्यास दे रखा है, व्यास 28 यानी डायमीटर 28, तो रेडियस कितनी आप बोलोगे सर रेडियस कितनी आ गई 14। अब इनमें से कोई सा एरिया तो किसका होगा, कुछ एरिया तो किसका होगा सर्किल का, कुछ एरिया किसका होगा स्क्वायर का। तो अपन सबसे पहले इसमें से सर्किल का एरिया निकाल लेते हैं क्योंकि हमारे पास क्या है रेडियस। बताओ साहब हमारी रेडियस कितनी होती थी 7, यहाँ कितनी हो गई 14। स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया, स्केलिंग फैक्टर आ गया। जब अपन एरिया निकालते हैं तो जो स्केलिंग फैक्टर आता है उसका क्या करना पड़ता है स्क्वायर। देखो स्केलिंग फैक्टर कितना है 2, 2 का स्क्वायर कितना हो गया 4, कितना स्क्वायर आ गया आपका 4। हमारा एरिया कितना होता है आप बोलोगे सर 154, उसका 4 टाइम्स अपने को कर देना है, कितना आ जाएगा 616। यानी इस 940 में से 616 तो अकेला कौन लेके बैठा है, आपका सर्किल लेके बैठा है, तो बाकी का बचा हुआ क्या होगा, और वो लोगे वो किसका होगा एरिया, वो होगा आपके स्क्वायर का। बचा हुआ पार्ट निकालो, 940 में से क्या माइनस करना है अपने को 616। बताओ कितना बचा, आप बोलोगे सर ये बचा 324, यानी आपका जो स्क्वायर आया है इसका जो एरिया है वो कितना आ गया, आप बोलोगे सर 324। लेकिन आपसे क्वेश्चन ने यही नहीं पूछा, आपसे क्या पूछा है, इन दोनों के परिमापों का योग पूछा है। तो सबसे पहले अगर देखो इसका एरिया 324 है तो हम इसको बोल सकते हैं ए स्क्वायर, यानी साइड स्क्वायर कितना है 324। वर्ग का एरिया यही होता है। अगर मुझे भुजा निकालनी है इसकी, तो भुजा निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, दोनों तरफ रूट लेना पड़ेगा। कितना आ गया 18, कितना आ गया 18। और वर्ग का परिमाप कितना होता है 4 into side, 4 into A. तो मुझे क्या करना पड़ेगा 18 इंटू 4 करूंगा, यानी कितना आ गया 72। किसका आ गया मेरे पास, स्क्वायर का पेरीमीटर आ गया। लेकिन अभी हमें किसका निकालना है, अभी हमें बाकी है सर्किल का निकालना। सर्किल का तो अपन ऐसे ही निकाल सकते हैं। जब स्केलिंग फैक्टर हमारा कितना था, हमारा स्केलिंग फैक्टर कितना था 2 था, और हमारा परिमाप यानी परिधि कितनी होती है 44, उसका डबल हो जाएगी, कितनी हो जाएगी 88। दोनों को ऐड कर दो, ये लो साहब 88 और 72 को ऐड कर दो, कितना आ जाएगा, 160 is your right answer. खत्म क्वेश्चन। तो स्केलिंग फैक्टर का यूज़ आज भी अपन कर रहे हैं। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। एक वर्गाकार शीट जिसका क्षेत्रफल 784 वर्ग सेंटीमीटर है के अंदर चार बराबर माप वाली वृत्ताकार शीट रखी गई है, तो प्रत्येक शीट की परिधि क्या होगी। देखो आपको क्या बोल रखा है, ये आपका कोई एक वर्गाकार शीट है, ठीक है, इसके अंदर चार एक जैसी, ये चार एक माप वाली वृत्ताकार शीट रखी हुई है, सर्कुलर ये शीट रखी हुई है, ठीक है। आपको बोल रखा है तो आपसे पूछा रहा प्रत्येक शीट की परिधि कितनी होगी। देखो इस स्क्वायर का एरिया कितना दे रखा है, 784। स्क्वायर का जो एरिया दे रखा है आपको कितना दे रखा है, 784 दे रखा है साहब। तो सबसे पहले अपन इसकी साइड निकाल सकते हैं ए, अगर ए निकालेंगे तो 784 का क्या लेना पड़ेगा आपको, रूट लेना पड़ेगा। तो 784 रूट किसका होता है, 28 का, यानी इसकी जो साइड आ गई वो कितनी आ गई, 28। यानी मैं बोल सकता हूँ यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना आ गया, 28, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना आ गया, 28 आ गया क्या साहब? आप बोलोगे बिल्कुल आ गया। तो एक चीज़ बताना, अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की बात करूँ, मिडिल पार्ट तक की बात करूँ, तो ये डिस्टेंस कितना आएगा, आप बोलोगे सर 28 का आधा कितना, 14, कितना आ गया यहाँ से यहाँ तक का 14। अब इस 14 को मैं क्या बोल सकता हूँ, आप बोलोगे सर आप इसको बोल सकते हो डायामीटर, इसको मैं बोल सकता हूँ सर्किल का डायामीटर। यानी ये वाला जो पार्ट है 14, ये क्या है आपके सर्किल का रेड वाला पार्ट कितना आ गया 14, ये क्या है आपके सर्किल का डायमीटर। तो इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी, आप बोलोगे सर इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, इसकी हाफ हो जाएगी, रेडियस कितनी हो जाएगी 7। पूछा क्या है क्वेश्चन ने, पूछा है कि एक सर्किल की परिधि निकालनी है, एक शीट की परिधि निकालनी है। तो देखो 7 देखते ही तो मन में आपके उमंगे आ जानी चाहिए कि 7 आ गया तो अब तो क्वेश्चन खत्म हो गया। हमारा स्टैंडर्ड रिजल्ट में रेडियस कितनी होती है, 7 होती है। तो अगर रेडियस 7 होती है तो उसका परिधि यानी सरकमफेरेंस कितनी होती है, 44। ये लो बिना देखे आंसर चिपके आना 44। एलडीसी 2016 में हुआ क्वेश्चन को अपन ने उड़ा दिया। चलिए साहब एक और क्वेश्चन करते हैं। 7 सेमी त्रिज्या वाले चार वृत्त चित्रानुसार एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, टच कर रहे हैं एक दूसरे को। छायांकित भाग का शेडेड पार्ट का रीजन पूछ रहा है, ये जो रेड पार्ट है इसका आपसे एरिया पूछ रहा है। देखो ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, कल आपको डेरिवेशन जब मैंने स्टार्ट किया था तब मैंने बताया था कि कभी भी इस तरह का शेडेड रीजन निकालना हो तो अपन कैसे निकालते हैं, six by seven into R square. ये कैसे आया इसको मैं डिटेल में आपको बता चुका हूँ। जो पहली बार इस वीडियो को देख रहा है वो कृपया करके इसका फर्स्ट पार्ट देखे सर्किल वाला, वहाँ इस चीज़ के बारे में अपन डिटेल से चर्चा कर चुके हैं। Six by seven R square, R कितनी आप बोलोगे सर सेवन इंटू सेवन कर दो लो साहब, कितना आ गया फोर्टी टू सेंटीमीटर स्क्वायर। ये लो साहब आपका आंसर आ गया।
42 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है? चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं साहब। एक अर्धवृत्त जिसकी त्रिज्या सेमी सर्किल है अब 14 सेंटीमीटर है, मैं बड़े से बड़ा त्रिभुज बनाया जाता है तो त्रिभुज द्वारा नहीं घेरे जा जाने वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। देखो साहब सेमी सर्किल ऐसा ही होता है क्या? आप बोलोगे सर बिल्कुल ऐसा ही होता है, आपकी ड्राइंग बड़ी अच्छी है। अब इसके अंदर बड़े से बड़ा जब आप त्रिभुज बनाओगे, ट्रायंगल बनाओगे तो देखो कैसे बनेगा, वो ऐसे बनेगा। हाँ या ना? आप बोलोगे सर बिल्कुल सही बात है, ऐसे ही बनेगा। अब इसकी बात करते हैं, देखो ये कितना हो गया आपके पास, इसकी रेडियस कितनी रखी है 14, यानी सेमी सर्कल को अगर मैं यहाँ से यहाँ तक लेके जाऊंगा तो 14 होगा, ठीक है, और इसको यहाँ से यहाँ तक लेके जाऊंगा तो भी कितना होगा 14। क्लियर कहानी? आप बोलोगे सर सही बात है। रेडियस को अगर मैं सेंटर से कोई लाइन परिधि पर खींचता हूँ वही रेडियस होती है क्या? आप बोलोगे सर बिल्कुल वही रेडियस होती है, यानी ये भी कितनी आएगी 14 आ गई। अब इसके अंदर देखो दो आपके दो ट्रायंगल बन रहे हैं, आप बोलोगे सर बिल्कुल बन रहे हैं, तो एक ट्रायंगल का एरिया कितना आता है? आप बोलोगे सर वन बाई टू आता है क्या नहीं आता? और इधर देखना बेस कितना हो गया 14 और हाइट कितनी हो गई आपकी 14 हो गई क्या? आप बोलोगे सर बिल्कुल हो गई। लेकिन ट्रायंगल कितने हैं? आप बोलोगे सर दो ट्रायंगल हैं, तो दो ट्रायंगल के लिए दोनों से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया 196, यानी इस ट्रायंगल का जो एरिया कितना आ गया 196 आ गया साहब। अब आपसे पूछा है इसके द्वारा नहीं घेरे जा सकने वाले पार्ट, यानी आपसे क्या पूछ रहा है बच्चों, आपसे पूछ रहा है इस वाले पार्ट का एरिया, किस वाले पार्ट का, इस वाले पार्ट का एरिया आपसे पूछ रहा है कि इसने कितना पार्ट नहीं कवर कर रखा। तो कैसे निकालेंगे कि हम सबसे पहले सेमी सर्कल के एरिया में से जो ट्रायंगल का एरिया है उसको माइनस कर देंगे। सेमी सर्कल का एरिया देखो रेडियस कितनी है 14, हमारी रेडियस कितनी होती है सेमी सर्कल की 7, तो कितना स्केलिंग फैक्टर आ गया 2। लेकिन बात एरिया की हो रहा है तो एरिया में क्या करते हैं अपन स्केलिंग फैक्टर का स्क्वायर कर देते हैं, यानी कितना आ गया 4 आ गया। हमारा जो स्टैंडर्ड रिजल्ट आता था सेमी सर्कल का एरिया का वो कितना आता था 77, 77 इंटू फोर करेंगे कितना आ जाएगा 308। यानी आपके पास ये पता लग गया आपको साहब कि आपको ये पता लग गया, इसके देखो स्केलिंग फैक्टर कितना आया हमारे पास, आप बोलोगे स्केलिंग फैक्टर आया 2 आया। लेकिन हम क्या करते हैं जब भी एरिया निकालते हैं तब अपन क्या करते हैं स्केलिंग फैक्टर का स्क्वायर करते हैं, यानी कितना आ गया 4 आ गया। हमारा स्टैंडर्ड रिजल्ट कितना होता है सेमी सर्कल का एरिया का, आप बोलोगे 77 इंटू फोर कर दिया कितना आ गया, आप बोलोगे सर 308 आ गया। अब इसमें से आपको क्या माइनस करना है 196 माइनस करना है। जब इसमें से 196 माइनस कर दोगे, 196 जब आप इसमें से माइनस कर दोगे तो कितना आएगा, आप बोलोगे सर 112, यही आपका क्या आएगा आंसर, 112 वर्ग सेंटीमीटर, यानी इस वाले पार्ट का जो एरिया आएगा वो आएगा 196 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी। अब एक चीज़ ध्यान रखना बच्चों, कभी भी आपके पास क्वेश्चन आ जाए ठीक है इस तरह का, तो आपको ये वाला जो पार्ट है इसका एरिया देखो आप कैसे निकालोगे, मैं आपको एक रिजल्ट बताता हूँ बढ़िया सा। इस पेज को मैं थोड़ा सा ऊपर लेके जाता हूँ, इस पेज को आसमान की ऊंचाइयों में लेके जा रहे हैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ। देखना साहब मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ कि आपके एक पास आपके पास एक सेमी सर्किल है, ठीक है, इसके अंदर आपको एक बड़े से बड़ा ट्रायंगल बनाना है, ठीक है। तो देखो ये अगर इसकी रेडियस are है, ये भी आर होगी और ये भी आर होगी, ठीक है। आपको अगर इसका एरिया निकालना है तो वो कैसे निकालोगे, ट्रायंगल का एरिया वन बाई टू, ठीक है। आर और आर कितना हो गया आपके टू are, और एक आर इसकी हाइट हो गई, ठीक है। टू से टू कट गया, यानी कितना आ गया आर स्क्वायर. यानी आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, कभी आपके पास अर्धवृत्त का आप, अंदर आपको ट्रायंगल बना रखा है और उस ट्रायंगल का एरिया आपसे पूछे तो आपको कुछ भी नहीं करना, जो रेडियस गिवन है उसका स्क्वायर कर देना, वही क्या आएगा आपका ट्रायंगल का एरिया। देखो तो फिर अब तो क्वेश्चन और ज़्यादा आसान हो गया। हमने जो ये निकाला था ना, आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, हमें मालूम है क्योंकि हम विद्वान इंसान हैं कि अगर सेमी सर्कल के अंदर हमने कोई बड़े से बड़ा ट्रायंगल बनाया है तो उसका एरिया क्या होगा, उसका एरिया होगा उस रेडियस का स्क्वायर। तो रेडियस का स्क्वायर, देखो रेडियस कितनी है फोर्टीन, फोर्टीन का स्क्वायर कर दिया, बात खत्म। फोर्टीन का स्क्वायर करता ही इस ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा। क्या यही आया था? आप बोलोगे सर यही आया था, तो आपकी रामायण थोड़ी सी और कम हो गई। क्लियर है? बाकी का काम तो आप जानते ही हो। वन, इसका आंसर आएगा वन वन टू, ठीक है, एक सौ बारह वर्ग सेंटीमीटर। क्लियर है? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चित्रानुसार प्रत्येक वृत्त का व्यास डी है, पूरे वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? कांस्टेबल दो हज़ार सात में आया हुआ क्वेश्चन है, आपको दे रखा है इसका व्यास। हर एक कलर चेंज करते हैं पहले तो, ये लो, ये कर दिया कलर चेंज। देखो आपको बोल रखा है हर एक ट्रायंगल, ओ सॉरी, हर एक सर्किल का जो व्यास है वो कितना है, डी है, ठीक है। तो ये डी है, ये डी है, ये डी है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी होगी? आप बोलोगे सर थ्री डी हो गई। कितनी हो गई? Three D. अब आपसे पूछा है वर्ग का क्षेत्रफल बताओ। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर। भुजा कितनी आ गई? Three D. Three D का स्क्वायर कर दो, थ्री डी का स्क्वायर कितना हो जाएगा? नाइन डी स्क्वायर। देखने में अजीब लेकिन आंसर बहुत ही आसान, nine D square is your right answer. Clear? आगे बढ़ते हैं। वृत्त की परिधि को फिफ्टी परसेंट कम किया जाए तो इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी होगी? वन रक्षक दो हज़ार सोलह में आया हुआ क्वेश्चन। देखो पचास प्रतिशत, समझना सबसे पहले वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर. तो अगर परिधि को कम कर रहे हो तो देखो ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, यानी फर्क किस पर पड़ेगा आपके, फर्क पड़ेगा आपके रेडियस पर, त्रिज्या पे फर्क पड़ेगा। फिफ्टी परसेंट का मतलब कितना होता है, वन बाई टू, यानी आप क्या कर रहे हो, रेडियस को टू से वन कर रहे हो। जब आप रेडियो रेडियस को टू से वन करते हो तो एरिया कितना हो जाएगा आपका, एरिया कितना हो जाएगा, फोर से वन हो जाएगा। ये आपको पता होनी चाहिए स्केलिंग फैक्टर के थ्रू। तो देखो फोर से वन हो गया, यानी कितना कम हो गया, थ्री, किस पर, फोर पर, और थ्री बाई फोर की वैल्यू कितनी हो गई, सेवेंटी फाइव परसेंट। खत्म। यहाँ भी स्केलिंग फैक्टर लगा दिया अपन ने, है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं।
एक वृत्ताकार पथ की बाहरी परिधि 528 मीटर है, पथ सब तरफ से 14 मीटर चौड़ा है, तो 10 रुपये पर मीटर स्क्वायर की दर से पथ को समतल कराने का खर्चा क्या होगा। देखो आपसे क्या बोल रहा है, ये एक बाहरी सर्किल है, इसके अंदर एक सर्किल और है, इस बाहर वाले सर्किल की जो आपको सरकमफेरेंस दे रखी है, परिधि दे रखी है 528 दे रखी है, और ये जो साइड है ये हर तरफ से 14 मीटर चौड़ा है, ये जो रास्ता है 14 मीटर चौड़ा है। तो एक चीज़ समझना, चौड़े का मतलब क्या होता है, जैसे ये एक रेडियस है आर, ये एक रेडियस मान ली मैंने कैपिटल आर, ठीक है, और ये रेडियस है एक स्मॉल आर. कैपिटल आर में से जब स्मॉल are को दिखा माइनस कर देते हैं तो हमारे पास इस पथ की, इस वाले पाथ की क्या आ जाती है, चौड़ाई आ जाती है। क्लियर, ये चीज़ पहले ही बता चुके हैं। अब सबसे पहले आओ देखो हमारा स्केलिंग फैक्टर कितना होता है, हमारा परिधि कितनी होती है 44, क्वेश्चन में कितनी गिवन है 528, कितने टाइम्स हो रही है, आप बोलोगे सर स्केलिंग फैक्टर हो गया इसका 7 टाइम्स हो रही है, तो स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया, 7 आ गया। क्लियर है, आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है। तो रेडियस कितनी आ जाएगी बड़े वाले की, रेडियस कितनी आ जाएगी, हमारी कितनी होती है, आप बोलोगे सर हमारी कितनी होती है 7, फोर्टी फोर इंटू ए ट्वेल्व आ जाएगा, कितना आ जाएगा 12 आ जाएगा, कितना आ जाएगा 12, स्केलिंग फैक्टर कितना आ जाएगा 12, 44 से डिवाइड करेंगे कितना आ गया 12 आ गया, ठीक है। तो देखो हमारी रेडियस भी कितनी हो जाएगी 12 टाइम्स हो जाएगी, तो 12 हमारी कितनी होती थी 7, 7 इंटू ट्वेल्व कर दिया कितना आ गया 84, यानी ये वाली जो रेडियस है ना, ये वाली, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 84। अब आपको बोल रखा है कि ये जो पाथ है हर तरफ से 14 मीटर चौड़ा है, तो यानी इस वाले पार्ट की जो लंबाई है वो कितनी है 14 है, इस वाले पार्ट की लंबाई कितनी है 14 है। तो अगर इस वाले पार्ट में से ये वाला पार्ट माइनस कर दूं तो मेरे पास छोटे वाला जो सर्किल है उसकी रेडियस आ जाएगी। देखो बड़े वाले रेडियस, बड़ी वाली रेडियस कितनी है 84, इसकी चौड़ाई कितनी है 14, तो स्मॉल are की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो कितनी आ जाएगी, स्मॉल are की वैल्यू आ जाएगी 84 माइनस क्या करूँगा मैं 14, यानी कितनी आ गई 70, कितनी आ गई 70। अब एक चीज़ समझना, अब आपसे पूछ रहा है कि इस रास्ते का क्षेत्रफल जब अपन को पता होगा तभी तो अपन इसको समतल करवाएंगे, मिट्टी डलवाएंगे। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इस एरिया का निकालना है, इस वृत्ताकार वलय का एरिया निकालना है। निकाल सकते हैं साहब, देखो मैंने आपको बताया था ये कितना हो रहा है 84 हो रही है, ये कितनी हो रही है 70 हो रही है, त्रिज्या 70 हो रही है। यहाँ पे स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया 12 आ गया, स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया 12 आ गया। तो मैंने आपको बताया था जब भी आपके पास संकेंद्रीय वृत्त हो, जो वृत्ताकार वलय निकालना हो, तब आपको क्या करना पड़ता है, जो भी स्केलिंग फैक्टर आता है उसका स्क्वायर करते हैं अपन। यानी इस पहले वाले पार्ट की बात करें तो स्केलिंग फैक्टर कितना था 12, 12 का स्क्वायर कर दिया 144। यहाँ स्केलिंग फैक्टर हमें पता नहीं है। देखो यहाँ हमारी रेडियस कितनी है 70, कुछ हमारी कितनी होती है 7, 7 से कितनी हो गई 70, यानी स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया, आप बोलोगे सर 10 आ गया। स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया 10, तो 10 का स्क्वायर कितना होता है 100, दोनों में डिफरेंस कितना 44, कितना डिफरेंस 44। हमारा एक्चुअल में एरिया कितना होता है 154 इंटू क्या कर देंगे 44, ये आपका क्या आ जाएगा इस रास्ते का क्षेत्रफल आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा आप जब इसको मल्टीप्लाई करोगे 6776। अभी आंसर नहीं आया, आपसे पूछा है 10 रुपये प्रति वर्ग मीटर की स्क्वायर से पथ को समतल कराने का खर्चा एक मीटर पर दस रुपये, तो इतने मीटर पर कितना, छः सात सात छः zero is your right answer. यहाँ भी क्या लगा है, स्केलिंग फैक्टर। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। एक कुआं 12.5 मीटर गहरा है जिसका व्यास 7 मीटर है, तीस रुपये पर मीटर स्क्वायर की दर से वृत्त पृष्ठ को रंग कराने का खर्चा। देखो ये एक कुआं है साहब, ठीक है, ये एक कुआं है, आप बोलोगे बहुत अच्छी बात है। अब कुएं में जब कलर कराओगे तो कहाँ कराओगे, कुएं के अंदर थोड़ी ना कराओगे कलर, उसके अंदर तो पानी है। कुएं के अंदर जो कलर होगा वो कहाँ होगा, बाहर बाहर की तरफ होगा। यानी आपको कर्व सरफेस एरिया का एरिया निकालना है सबसे पहले। अब देखो कर्व सरफेस एरिया का कैसे निकालते हैं, ये निकालते हैं जो आपका आधार का क्षेत्रफल होता है, आधार की परिधि होती है टू पाई आर, ठीक है, इंटू ऊंचाई टू पाई आर एच। ये बेलन का क्षेत्रफल, बेलन के वक्र पृष्ठ का जो क्षेत्रफल होता है वो ऐसे निकालते हैं। आधार क्या है हमारा, आधार की परिधि इंटू क्या, ऊंचाई। क्लियर है। अब देखो हमारा आधार क्या है, हमारा आधार क्या है, सर्किल है। अब सर्किल जब आधार हो गया तो सबसे पहले एक चीज़ बताओ, आपको सबसे पहले तो इसकी परिधि निकालनी आनी चाहिए। परिधि यानी सरकमफेरेंस निकालेंगे। व्यास कितना है, सेवन मीटर, तो रेडियस कितनी होगी, आप बोलोगे सर three point five, three point five. अब स्केलिंग फैक्टर कितना आएगा, आप बोलोगे सर स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया हमारा, कितना होता है सेवन, सेवन से कितनी हो रही है थ्री पॉइंट फाइव, यानी स्केलिंग फैक्टर कितना आ गया वन बाई टू आ गया। कितना आ गया वन बाई टू, यानी हमारी जो परिधि होगी वो कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी। स्टैंडर्ड परिधि कितनी होती थी फोर्टी फोर, फोर्टी फोर का आधा कर दो यानी कितना हो गया ट्वेंटी टू, कितना हो गया ट्वेंटी टू, यानी ये जो परिधि आ गई टू पाई आर कितना आ गया हमारे पास ट्वेंटी टू, और ऊंचाई कितनी गिवन है आपको ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव गिवन है। तो देखो आपको इसका वक्र पृष्ठ का एरिया निकालना है, हमने निकाल ली परिधि कितना ट्वेंटी टू और हाइट कितनी है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। ये वक्र पृष्ठ का कर्व सरफेस एरिया का एरिया आ गया। बाईस इंटू बाईस करेंगे कितना हो गया चार सौ चौरासी, और उसका ग्यारह ऐड कर देंगे कितना आ जाएगा फोर नाइन फाइव, कितना आ जाएगा four nine five, four nine five ये आपका। फिर इसके बाद तीस रुपये पर मीटर के हिसाब से ये लो साहब मल्टीप्लाई कर दो, इधर कितना आ गया जीरो, इधर कितना आ गया फाइव, इधर कितना आ गया आप बोलोगे सर इधर आ गया एट, इधर कितना आ गया, ये लो क्वेश्चन खत्म। यहाँ भी अपन ने क्या लगा दिया, हमने लगा दिया स्केलिंग फैक्टर। चलिए साहब एक और क्वेश्चन लेते हैं। तीन वृत्त इसमें से प्रत्येक की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है, को इस प्रकार रखा जाता है कि प्रत्येक वृत्त अन्य दोनों वृत्तों को स्पर्श करता है। इन वृत्तों द्वारा परिबद्ध भाग का क्षेत्रफल क्या है। देखो तीन आपके पास सर्किल हैं साहब, ऐसे तीनों आपस में स्पर्श कर रहे हैं और आपसे इस वाले पार्ट का एरिया पूछ रहा है, आपसे इस वाले पार्ट का एरिया पूछ रहा है। कल मैंने आपको समझाया था ये, अरे भाई रुक जा, इस वाले पार्ट का एरिया आपसे पूछ रहा है, ठीक है। ये रेड रेड वाले पार्ट है, इसका एरिया आपसे पूछ रहा है। कल मैंने आपको बताया था डिटेल में, जब इस आपको मैंने बेसिक बताया था सर्किल का, कि कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो इस तरह का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। क्या वो होता है? Zero point one six one into R square, यही आपको बताया था मैंने, ठीक है। त्रिज्या कितनी है? 3.5। देखो 0.161, अब इसका 3.5 का स्क्वायर करेंगे, 35 का स्क्वायर आपको करना है बेसिकली। अब देखो ऐसा कोई भी नंबर जिसके लास्ट में 5 आता है उसका स्क्वायर कैसे करते हैं कि 5 का स्क्वायर 25, ये तो आपको लिखना ही लिखना है। फिर उसके बाद क्या बचा? नंबर 3 बचा। इस नंबर को इसके बाद वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। 3 के बाद क्या आता है? 4, 3 इंटू फोर कितना हो गया? 12, यानी कितना आ गया? 12 25। लेकिन हमें पॉइंट दे रखा था तो अब दो नंबर के बाद पॉइंट लग जाएगा। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? 1.975। अब देखो यहाँ ऑप्शंस बड़े अच्छे दे रखे हैं, गलती कराने के पूरे पूरे चांसेस हैं। वन रक्षक 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है जिसको अपन ने उड़ा दिया। इसलिए मैंने आपको बोला था कि आपको पहले वाली वीडियोस देखनी बहुत ज़रूरी है, जब तक आप बेसिक नहीं देखोगे तब तक ये चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी। एक और क्वेश्चन लेते हैं साहब। क्वेश्चन आपको बोल रहा है किसी वृत्त की त्रिज्या में एक सेंटीमीटर की वृद्धि करने पर इसके क्षेत्रफल में 22 वर्ग सेंटीमीटर की वृद्धि होती है, वृत्त की प्रारंभिक त्रिज्या क्या है? पटवार 2011 का क्वेश्चन आया हुआ है। अब देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए अगर अपन बेसिक से जाएंगे तो आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं करनी, हम इसको सॉल्व करेंगे कैसे? बाई ऑप्शंस के थ्रू। तो मैंने देखो पहला ऑप्शन लिया। सबसे पहले आपको मालूम है कि वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है कितना होता है? पाई आर स्क्वायर, ठीक है, यही होता है। अब हमने पहली रेडियस ले ली कितनी? 2 सेंटीमीटर ले ली ले ली तो देखो बाईस बटा सात आर स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना हो गया? 4, ठीक है। सेकंड कंडीशन में इसको मैंने कितना बढ़ा दिया? 1 सेंटीमीटर बढ़ा दिया, तो जो बढ़ा होगा उसका एरिया ज़्यादा आएगा, यानी ट्वेंटी टू बाई सेवन। अब कितनी हो गई रेडियस? 2 की जगह 3 हो गई और 3 का स्क्वायर कितना होता है? 9, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस अगर 22 आ गया तो मैंने सही किया है, अगर नहीं आया तो मैंने गलत किया है। ट्वेंटी टू बाई सेवन ये कॉमन आ गया, नाइन माइनस फोर किया तो कितना आएगा? 5। तो यहाँ पे तो डिफरेंस आपके 22 नहीं आ रहा, तो यानी ये ऑप्शंस क्या हो गया आपके? गलत हो गया। ये वाला ऑप्शन क्या है? गलत। अब दूसरे ऑप्शन की तरफ आते हैं। दूसरा ऑप्शन आपको 3 सेंटीमीटर दे रखा है, तो अगर मैं बाद वाले वृत्त की बात करूं तो कितना आएगा? पाई आर स्क्वायर यानी बाईस बटे सात, और आर कितना माना मैंने? 3, 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा? 9। ये बाद वाले वृत्त का आ गया। पहले वाले इसके अगर 1 सेंटीमीटर आपको इंक्रीज कर देगा तो अब रेडियस कितनी हो जाएगी? अब रेडियस हो जाएगी 4 सेंटीमीटर, यानी बाईस बटा सात और 4 का स्क्वायर कितना हो गया? 16 हो गया, ठीक है। दोनों का डिफरेंस कितना आना चाहिए?
ट्वेंटी टू आना चाहिए। तो ट्वेंटी टू बाई सेवन, सोलह में से ये कॉमन आ गया, सोलह में से नौ गया, कितना बचा सात, सात में से सात कट गया, यानी आपका आंसर कितना आ गया ट्वेंटी टू। जो क्वेश्चन में जो आपका डिफरेंस आ रहा था उससे मैच कर रहा है, तो यानी आपकी जो रेडियस होगी कितनी होगी, थ्री सेंटीमीटर। क्लियर, मज़ा आया। इसी के साथ सर्कल अपने लिए समाप्त होता है। कल अपन क्वाड्रिलेटर पर रहेंगे बढ़िया सारे बहुत मज़ेदार तरीके से। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।